डेली कनेडियन न्यूज बुलेटन इन हिंदी एंड उर्दू, अउनली अट्रैक टीवी महीरीन ने कैनेडा में गुजिश्टा सालों की निजबत जाधा सर्दी की पेशगोई कर दी महीरीन का कहना है कि प्रदाई तौर परी मौसम मामूल से जाधा सर्द है कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन टूर्डू से उर्दन के शाधुला दोएं की मुलाकात, सलामती के मौामलात, महाजरीन और भामी दलस्थपे के अमूर पर तबादले ख्याल किया गया कैनेडियन सूबे ऑंटेरियो टीचर्स यूनियन का हरतान का ऐलान तालीमी बहरान पैदा होने का खच्चा, वजीर तालीम ने सालिसी का मुतालबा कर दिया कैनेडियन नैशनल रेलवे वर्कर्स और इंतजामे के मावें मुतालबात पर तनाज़ा बर करार, रेलवे वर्कर्स यूनियन ने हरताल पर जौनिका ऐल्टीमेटम दे दिया है आबो हवा में तबदीली तेजी से बच्चों की सेहत को मतासर कर रही है, बैन अलवामी जरीदे की रपोर्ट के मताबिख खुराक में कमी और अलूदगी बच्चों की सेहत पर मन्फी असरा डाल रही है अमरीकी सिदर के मौकजे के लिए तहकीका जारी है, डॉनल्ड ट्रॉम्प कहते हैं कि वो तहकीकात में खुद पेश होने पर खौर कर रही है हैडलाइंग्स आपने जारी खबरों की तफसील शामल करेंगे इस प्रेक के बाद करेंग्स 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 Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years we have assisted professionals, business people, senior managers and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. Swami Kashi Guru Ji का कहना है कि वो आपकी तमां समस्याओं का हल जानते हैं. Swami Kashi Guru Ji is a specialist in bringing back your loved ones. He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours. आपके depression, family, court problems और बेशुमार मसाइल के हलका दावा करते हैं. स्वामी काशी गुरुजे से राप्ता कीजिए 647-765-6311. 647-765-6311. एड्रेस 565 मारकम रोट, स्कार्बरो. कैनेडा से खबर शामल करेंगे, आपको बताएं कैनेडा में सर्दी का हाल या मौसम जादा तवील और सक्त होगा. जैसे कि नवंबर के महीने में जुनूबी ओंटेरियो में शदीद सर्दी देखी गई और प्रेवरींस में भिजली की बंदश भी देखने में आई. वेदर नेटवर्क की जुनूब से पेशकोई की गई है कि कैनेडा भर में माज़ी की निजब जादा बर पारी हो सकती है. मौसमियाती महीनी का कहना है कि सर्दी के अब्तदाई मौसम में जो आलमात नज़र आ रही हैं उससे जाहर होता है कि इस साल जादा सर्दी होगी और उसकी मुदद माज़े के मुध्ले में जादा होगी. माहिरین का कहना है कि बिर्टिश कॉलंबिया में धर्ज़ हरारत मामूल के मताबक ही रहेगा अलबता में मामूल से जादा ठंड होगी जब कि सस्केचुवान और मिनी टोबा में सर्दे की शिदत जादा होगी जनूबी ऑन्टेरियस जनूबी क्योबेक के हावाले से माहिरीन का कहना है कि बहां के लोगों को गहर मामूली सर्दी के लिए तयार रहना चाहिए कच बात करेंगे फारलिमेंट हिल के दफ्तर में होने वाली मुलाकात में वजीर आसम जस्टिन टूडो ने मश्ची के बुस्ता में सूरिज जदा हालात में अर्दन के बाश्चा के करदार की तारीफ की किंग अबदुल्ला दूम ने कैनड़ा की जबरदस्थ हमायत के लिए उनका शुक्रियादा किया कैनड़ा के वजीर आसम जस्टिन टूडो ने अर्दन के शाअ अबदुल्ला दूम से मुलाकात की जिसमें सलामती के मामलात महाजरीन और भामी दिल्चस्थपी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया फालिमेंट हिल के दफ्तर में होने वाली मुलाकात में वजीर आसम जस्टिन टूडो ने मश्चे के वुस्ता में सूरिज जदा हालात में अर्दन के बाद्चे के किरदार की तारीफ की किंग अबदुल्ला दूम ने कैनड़ा की जबरदस्थ हमायत के लिए उनका शुक्र फाजी और इंटेलिजन्स ताबुन के सलसले में कैनड़ा से हासिल करदा जबरदस हमायत को सराता है वजीर आजम के दफ्तर ने बताया कि दोनों रहनुमाओं ने कैनड़ा अर्दन की तनू को फरोग देने और पुर तश्दुत इंतहा पसंदी के खात्मे की कोशिशों प की गई है केनेडियन सूबे ऑंटेरियो के प्रेमिर डॉक पोर्ट की हकूमत से मुझाकरात की नाकामी की सूरतहाल में सूबे में तालीमी मामलात मुझासर होने का खच्छा जाहर किया जा रहा है केनेडियन सूबे ऑंटेरियो के प्रेमिर डॉक पोर्ट की हकूमत से मुझाकरात की नाकामी की सूरतहाल में सूबे में तालीमी मामलात मुझासर होने का खच्छा जाहर किया जा रहा है ऑंटेरियो सेकेंडरी स्कूल टीचर्स की जानब से सुबाई सता पर मुमकिना हरताल के हवाले से वोटिंग की गई जिसमें पिच्चानमे अशारिया पांच पीसद असाज़ा ने हरताल के हक में वोट दिया जबकि 92 पीसद तालीमी अमले ने भी उसकी हिमायत की ऑंटेरियो भर में 60,000 असाज़ा पर मुच्तमिल यूनियन के मुताबर की एक कानूनी हरताल होगी जबकि मुलाजम से मुतालिक किसी भी एकदाम से पांच दिन कबल नोटिस दिया जाएगा यूनियन के सदर हारवेव बेशोफ का कहना है कि हमारे नमाइदे सुबह में मेयारी तालीम के लिए हुकूमत के खिलाफ पुराजम है जबकि हुकूमत उसे कमजोर करना चाहती है दोसी जानिब ऑन्टेरियो के वजीर तालीम स्टिफल लिचे ने यूनियन्स को सालिसे की दावत दी है जबकि कैथलिक टीचर्स ने भी दीगर यूनियन्स के साथ इस हरताल में शमूलियत का ऐलान किया है लिचे का कहना है के तनखाहों समें दीगर मतालबात मुजाकरात की मेज़ पर मौजूद है जबकि सालिस के जरीए किसी आहम नतीचे पर पहुँच सकते है वाज़ रहे के ऐलिमेंटरी स्कूल टीचर्स की जानिब से भी 26 नवंबर से हकूमत स्कूल बोर्ड इंतजामे के खिलाफ वर्क टू रूल मोहिम के आगास का ऐलान किया गया है तहाम उसमें तल्बा की तालीमी मौमलात मामूल के मताबिक ज़ारी रहेंगे आगे बढ़ लेते हैं खबर शामल करेंगे आपको बताएं केनेडियन नैशनल रेलवे वर्कर्स और इंतजामे के माबें मतालबात पर तनाज़ा बरकरार है और दोनों फरकें के दरम्यान मुजाकरात के बावजूद तनाज़ का कोई हल सामने नहीं आ सका मुजीद हवाल इस रिपोर्ट में केनेडियन नैशनल रेलवे वर्कर्स और इंतजामे के माबें मतालबात पर तनाज़ा बरकरार है और दोनों फरकें के दरम्यान मुजाकरात की बावजूद तनाज़ का कोई हल सामने नहीं आ सका रेलवे वर्कर्स यूनियन ने हरताल पर जाने का चारिफिन की जाने से किया गया था यूनियन तीन हजार से जायत वर्कर्स की नुमाइनदगी करती है जो मरात में और दीगर मतालबात कर दिया है। सेराज़दगी खुराफ में कमी और आलूदगी बच्चों पर ऐसे मन्फी असराद डाल रही है मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में आबो हवा में तब्दीली या क्लाइमिट चेंज तेजी से बच्चों की सहत को मतासिर कर रहा है बैनल अक्वामी साइंसी जरीदे लेंसि फर आहरम करते होएं कहा है कालूधी से फजा में मौझूज जराद पहले ही बच्चों में दमे और सांस की बिमारियां पैदा कर रहे हैं गाड़ियों और बसों से खारच होने वाला धुआ उर जराद उसमें एहम किरदार अदा कर रहे हैं यही बजह है कि आलमी माहिरीन हम काजी एंधन फॉसल फ्यूल यानि गैस पेट्रॉल या जमीन से हासल शुदा हर तरह के एंधन की होसला शुक्नी करते रहे हैं इसी तरह साफ पानी के दम दस्तियावी से बच्चे हैजे में मुब्तला होकर हलाक हो रहे हैं दूसी जानब खुश्क साली से गजाई किलत बच्चों की तकलीफ को दुगना कर रही है इस सूरत हाल से इंतहाई गरीब और मतवस्त आमदनी वाले मुमालिक की एकसा मतासर हो रहे है माहिरीन के मताबक बढ़ते हुए बच्चों का जिसम और आजा महलियाती दबाओ के अंदेखे शिकार बन रहे है उनके इमनियाती दिमागी और जिस्मानी निजाम पर बुरे असरात मुरत तब हो रहे है मेंगाई और घजाई अजनास की कीमतों में मसलसल इजाफे से नौमालूद भी बहुत मतासर हुए बगहर नहीं रहेंगे तिब जरीदे लेंसिट की रिपोर्ट में कहा गया है कि क्लामिट चेंज दुनिया भर की आहम फसलों को शदीद नुक्सान पहुचा रहा है और पिछली 30 बरस में चावल और मकई समेत कई अजनास की पैदावार कम हुई है रिपोर्ट में कहा गया है कि डैंगी और डाइरिया जैसे अमरास बच्चों को शदीद बिमार कर रहे हैं और डैंगी के फैलाने में तारीख के 10 अहम बरसों में से 9 साल 2000 के बाद नोट किये गए है अमरीकी टीवी के मताबिक अवान नुमाइंदिगान की इंटेलिजन्स के मेटी तहकी कात कर रही है कि अमरीका के सदर ट्रॉम्प का मौखजा किया जाई या नहीं ट्रॉम्प ने कहा है कि वो इस पर गोर कर रहे हैं कि अवान में खुद पेश हो और सवलात का जवाब दे मुझी अहवाल इस रिपोर्ट में अमरीकी सदर के मौखजे के लिए तहकीकात जारी है या नहीं इंटेलिजन्स केमेटी के चेर्मिन आडम शेफ के कहना है कि ट्रम्प ने यूक्रेन और चीन को जो बाइडन और उनके बेटे के खलाफ तहकीकात चुरू करने का कहकर मुल्क से घड़ारी की है उनका मौखजा किया जो आडम शेफ ने अलजाम लगा है कि तहकीकात में महकमे खारजा को गवाहों के एवान में पेशी के लिए बुलवाया गया लेकिन ट्रम्प ने उनको आने से रोका ट्रम्प ने गवाहों पर असर अंदास होने की कोशिश की ट्रम्प ने वाइट हाउस में मीडिया से गुफटगू में कहा कि वो इस पर गोर कर रहे है कि एवान में खुद पेश हो और सवलात का जवाब दे इसे के साथ ही टैक टीवी के पाकस्तान स्टुडियो से फिल वक्त इतना ही मजीद ख़बरों आप देच के लिए देखते रहें टैक टीवी